फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस और फार्मेसी लॉ एंड एथिक्स दोनों एक ही चीज़ें हैं और इसका syllabus बहुत ही बड़ा है। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक सेलेक्ट किए हैं जो कि लगातार एग्ज़ाम में आए हुए हैं, इसीलिए आप इसे अपने प्रैक्टिस में रखें क्योंकि एग्ज़ाम में तीन या चार क्वेश्चन इससे ज़रूर रहेंगे। सबसे पहले रिक्वेस्ट करता हूं कि आप सभी चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरुआत करते हैं कि फार्मेसी का जो प्रोफेशन है इंडिया में, उसको किस तरह से किन किन लोगों ने टाइमलाइन के अनुसार आगे बढ़ाया और कौन-कौन से इम्पोर्टेंट नाम है जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि जो ड्रग इंक्वायरी कमेटी है, जिसे शॉर्टकट में डीईसी कहा जाता है, इसमें पूछा जाता है कि ड्रग इंक्वायरी कमेटी किन्होंने बनाया था, तो कर्नल आर एन चोपड़ा ने बनाया था। इसे चोपड़ा कमेटी के नाम से भी जाना जाता है और ये 1930 में बनाया गया था। तो ईस्वी तो नहीं पूछता, लेकिन नाम और कमेटी का नाम जरूर पूछा जाता है, किस व्यक्ति ने बनाया, इसे आप जरूर याद रखिएगा। उसके बाद फादर ऑफ इंडियन फार्मेसी वो प्रोफेसर महादेव लाल श्रॉफ हैं, तो इनको भी आपको याद रखना है। तीसरा है कि प्रफुल्ल चंद्र रॉय जो हैं, उन्होंने कार्तिक चंद्र बोस की सहायता से बंगाल केमिकल और फार्मास्यूटिकल वर्क्स की जो है कलकत्ता में स्थापना की थी 1901 में। तो ये भी पूछा जाता है कि पहला जो है फार्मास्यूटिकल वर्क्स और केमिकल शॉप कहाँ हुआ था और किनके द्वारा किया गया था। उसके बाद आपसे पूछा जा सकता है कि जो केमिस्ट शॉप पहला था वो कहाँ खुला था, तो कलकत्ता में खुला था। किनके द्वारा, तो भातगाते के द्वारा ये खुला था, मिस्टर भातगाथे के द्वारा। उसके बाद प्रोफेसर टी के गज्जर जो हैं, उन्होंने एक सबसे पहला स्मॉल फैक्ट्री जो है बॉम्बे में परेल नाम की जगह पर बनाया था 1901 में। और उसके अलावा एलेम्बिक केमिकल वर्क बड़ौदा में 1901 में स्थापित किया था। तो ये इम्पोर्टेंट नाम है जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। इसके अलावा आपको कुछ कमेटी, उनके चेयरमैन और वो किस विषय पर गठित हुई थी वो याद रखना है। तो आपको भाटिया कमेटी के बारे में जानना चाहिए, ये एग्ज़ाम में कई बार पूछा गया है। इनके चेयरमैन थे major general S L Bhatia और इन्होंने health survey and planning committee government of India जो है ये कमेटी के अंतर्गत इन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। उसके अलावा आपको याद रखना है बोर कमेटी के बारे में, इन्होंने 1943 में health survey and development committee बनाई थी और इनके जो चेयरमैन थे सर जोसेफ विलियम बोर थे।
इसके अलावा आपको हाथी कमेटी जो पूछा जाता है बार बार, जैसे कि एम्स फार्मासिस्ट में पूछा गया है और भी बहुत सारे फार्मासिस्ट के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, उसमें हाथी कमेटी जो है ये एट फरवरी 1974 को बनी थी। इनका विषय था ड्रग एंड फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री और इनके चेयरमैन थे जसुख लाल हाथी। और एक है आपका मुदलियार कमेटी जो कि चेयरमैन थे इनके डॉक्टर ए लक्ष्मण स्वामी मुदलियार और इन्होंने फार्मास्यूटिकल इंक्वायरी कमेटी जो है इस पर अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को और उन्होंने 1953 में ये रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। तो डेट इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन कमेटी, उसके चेयरमैन और साथ साथ उनका किस विषय पर रिपोर्ट सरकार को प्रस्तुत किया गया ये इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा आपको कुछ कुछ प्लेसेस के नाम याद रखने हैं जो कि लेबोरेटरी से संबंधित है, इंस्टीट्यूशन से संबंधित है, ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित है। तो सबसे पहले नाम आता है कोलकाता का। कोलकाता में तीन इंपॉर्टेंट लेबोरेटरी हैं और इंस्टीट्यूशन है, तो उनमें सबसे पहला है सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी, बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में। कोलकाता में दूसरा इंपॉर्टेंट है सीरियोलॉजिस्ट एंड केमिकल एग्जामिनर की टेस्टिंग होती है। Food and drug toxicology research centre ये भी कोलकाता में है। इसके अलावा गवर्नमेंट ओपियम फैक्ट्री जो है वो गाजीपुर में है। इसके अलावा institute of micro microbial technology ये चंडीगढ़ में है। उसके अलावा बीसीजी वैक्सीन लेबोरेटरी ये चेन्नई में है। इसके अलावा आपको याद रखना है कि national institute of Ayurveda Jaipur में है और उसके अलावा आपको बैंगलोर में national centre of biological science NCBC और national institute of Unani medicine ये बैंगलोर में है, इसे याद रखना है। इन सब के अलावा आपको लखनऊ और कसौली का नाम बिल्कुल आपके अंदर आपके जवान पर होना चाहिए। लखनऊ में central drug research institute CDRI है जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है, और एक और है लखनऊ में industrial toxicology research centre. Kasauli में central research institute sera solution of serum protein for injection vaccine toxin antigen जैसे चीज़ें जो है यहाँ पर जो है टेस्टिंग की जाती है और उन पर रिसर्च किया जाता है। इसके अलावा आपको ईटानगर और मुक्तेश्वर का भी आपको याद रखना है। यहाँ पर जो है जो जानवरों से संबंधित रिसर्च की जाती है। जान, अगर जानवरों से संबंधित आएगा तो आपको ईटानगर बताना है, जहाँ पर वैक्सीन और उसके जो भी एंटीजन्स हैं वो वेटनरी यूज़ के हैं, तो उसको आपको यहाँ पर ईटानगर में बताना है वेटनरी संबंधित। और अगर आप जो वैक्सीन नॉर्मल होती है ह्यूमन के लिए उसका नाम है कसौली, तो इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है।
इसके अलावा एग्ज़ाम में कई बार पूछा गया है कि सेंट्रल फार्माकोपिया लेबोरेटरी कहाँ है, तो ये है जो सेंट्रल फार्माकोपिया लेबोरेटरी, और साथ ही साथ यहाँ पर कंडोम्स के सैंपल की भी टेस्टिंग होती है, वो है गाजियाबाद। इसके अलावा पुणे में तीन संस्थान हैं जिनके बारे में आपको याद रखना है। Indian Society of Blood Transfusion of Immunology, National Institute of Virology, National AIDS Research Institute, ये तीनों जो है पुणे में है। यह तो बात हो गई इम्पोर्टेंट जो लेबोरेटरी है उनके बारे में और जगह के बारे में। अब बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से एक्ट हैं जो कि एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। तो सबसे पहला हमारा फार्मेसी एक्ट है जो 1948 में बना। उसके बाद पीसीआई का गठन हुआ इसके एक साल के बाद, यानी 1949 में। इसके बाद फैक्ट्री एक्ट है 1948, मिनिमम वेजेस एक्ट है 1948 और शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट है 1948। यानी 1948 में ये चार एक्ट बने थे, जिसमें आपको फार्मेसी एक्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। इसके अलावा इसके बाद आपको याद रखना है ड्रग्स से रिलेटेड दो ड्रग, दो act, drugs and cosmetic rules 1945 में ये हुआ और ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 ये 1940 में हुआ। इसके अलावा आपको याद रखना है पॉइजन एक्ट जो 1919 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था और ओपियम एक्ट 1857 में एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। इसके साथ साथ आपको drug and magic remedy act 1954 जो है आपको याद रखना है, जो 1954 में लागू हुआ था। और इसके साथ आपको दो और इम्पोर्टेंट जो है act, medicinal and toilet preparation act 1955 और एसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1955। इन सब के साथ साथ आपको medical medical termination of pregnancy act 1917 और इंसेक्टिसाइड्स रूल 1971 को याद रखना है। इसके साथ आपको पेटेंट एक्ट भी याद रखना है, 1917 में ये पारित हुआ था। और साथ में आपको याद रखना है नेशनल फार्मास्यूटिकल पॉलिसी जो 2002 में बनी। उसके साथ साथ पेटेंट्स रूल जो कि 2003 में ये आया था, मतलब लागू किया गया था और काम करने लगा पूरे देश में। नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग पॉलिसी ये 2012 में बना। ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर ये 2013 में बना और बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट रूल ये 2016 में बना और कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ये 2019 में बना। तो ये जो एक्ट है आपको याद रखना है कि कब बने थे। इसके अलावा आपको कुछ कुछ एक्ट्स के कितने सेक्शन हैं और कितने चैप्टर हैं ये याद रखना है। तो फार्मेसी एक्ट में कुल मिला के छियालीस सेक्शन है और पाँच चैप्टर हैं। ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट में अड़तीस सेक्शन है और पाँच चैप्टर हैं। Narcotic drug and साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस एक्ट में 83 सेक्शन है और छः चैप्टर हैं। इसके अलावा drug and magic remedy act में 16 सेक्शन है और इसमें एक ही चैप्टर में ये सारे सेक्शन है। उसके अलावा ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर में 32 सेक्शन है। मेडिकल टर्मिनोलॉजी और प्रेगनेंसी एक्ट में आठ सेक्शन है। Medical and toilet preparation act में 143 सेक्शन है और नौ चैप्टर है। पेशेंट पेटेंट एक्ट में 163 सेक्शन है और 23 चैप्टर है। और इसके अलावा आपको याद रखना है medical termination and pregnancy act में आठ सेक्शन है और साथ में साथ इंसेक्टिसाइड्स एक्ट में अड़तीस सेक्शन है। इन सबको आप ऑडियो फाइल बना के रोज़ सुनिए, आपको ये पूरी तरह से याद हो जाएंगे और इसमें से आपके तीन क्वेश्चन जरूर आएंगे, चाहे वो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो। आगे हम लोग और फार्मेसी एक्ट के बारे में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।